हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो लेक्चर में हम बातचीत करेंगे काव्य प्रयोजन पर। इससे पहले हमने बातचीत कर लिया है काव्य लक्षण क्या होता है, जिसमें कि संस्कृत, हिंदी और पाश्चात्य विद्वानों के मतों को देखा, और उसी तरह से काव्य प्रयोजन पढ़ते समय भी संस्कृत, हिंदी और पाश्चात्य विद्वानों के मतों को जानना जरूरी है, क्योंकि परीक्षाओं में इनसे सवाल पूछे जाते हैं। उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने तीनों तरह के विद्वानों का एक जगह कलेक्शन किया है। ठीक है, तो चलते हैं टॉपिक पर। काव्य प्रयोजन, इसमें दो शब्द है, एक तो काव्य है, दूसरा है प्रयोजन। प्रयोजन का मतलब होता है उद्देश्य। जब भी हम कोई काम करते हैं तो उसमें कोई ना कोई उद्देश्य रहता है। जैसे हम पढ़ाई कर रहे हैं तो हमारा उद्देश्य है कि अच्छा मार्क्स मिले, प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठे हैं तो उसमें सफलता मिले, फिर नौकरी मिले, फिर नौकरी के बाद हम जहाँ भी रहें अपना मन लगाकर काम करें। फिर धीरे धीरे उद्देश्य बदलते जाते हैं। आप देखेंगे अपने जीवन में कोई भी उद्देश्य जो होता है वो निश्चित नहीं होता है, समय की स्थिति के अनुसार उसमें बदलाव होते रहते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखेंगे आप कि जो काव्य प्रयोजन है, काव्य का उद्देश्य क्या है, क्योंकि हर व्यक्ति का कोई ना कोई उद्देश्य रहता है। उसी तरह से कवियों का क्या उद्देश्य है, आज के समय में कविता की क्या ज़रूरत है। ठीक है, आ, इस इसकी इसका आभास तब हो जाता है जब आप देखेंगे कि कहीं प्रोटेस्ट होता है या फिर कोई उत्तेजक स्पीच देना पड़ता है, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि बात बात में लोग कविताओं का प्रयोग करते हैं, स्लोगन का प्रयोग करते हैं, जिससे कि जो जनता है या फिर जो उस प्रोटेस्ट में शामिल हैं उनके अंदर एक एनर्जी होती है। आप देखेंगे कि आदिकाल से लेकर आधुनिक काल तक कई ऐसे कवि रहे हैं जो कि अपने कविता के माध्यम से लोगों में जोश भरने का काम करते हैं। तो उनका क्या उद्देश्य रहता है कि ऐसी कविता लिखी जाए जो कि लोगों को ऊर्जावान बनाए रखे। अक्सर हम अपने जीवन में देखते हैं कि वीर रस से जो भरी हुई कविताएं होती हैं, या तो पंद्रह अगस्त को उसको बोला जाता है, या फिर छब्बीस जनवरी को, या कोई कहीं आसपास में शहीद हो गया, या फिर कोई इस तरीके से देशभक्ति से संबंधित कार्यक्रम हुए तभी बजाए जाते हैं। तो उन गानों को लिखने का भी उद्देश्य रहा होगा। ठीक है, उसी तरह से समझने की ज़रूरत है कि जब संस्कृत में काव्य लिखा जा रहा था तो उस समय संस्कृत के जितने भी काव्यशास्त्री हैं, आलोचक हैं, उन्होंने काव्य प्रयोजन के अलग-अलग परिभाषाओं को दिया है। उसी तरीके से हिंदी में भी विद्वानों ने, आलोचकों ने काव्य प्रयोजन के ज़रूरत को बताया है। इसी तरह से पाश्चात्य विद्वानों ने भी काव्य प्रयोजन के आवश्यकता पर विचार किया है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने जैसा कि अर्थ बताया कि काव्य प्रयोजन ऐसा मतलब जो कि कविता के उद्देश्य को बताए वो क्या कहलाता है, काव्य प्रयोजन।
काव्य रचना के उद्देश्य अर्थात उससे प्राप्त होने वाले लाभ को ही काव्य प्रयोजन कहा जाता है। ये तो कविता के मामले में ये बात कही जा रही है। जैसे आप लोग अगर इस चैनल से जुड़े हैं तो उसका कोई ना कोई उद्देश्य होगा। उद्देश्य ये है कि भाई आपके पास सारे मैटर हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन आपको थोड़ी सी गाइडेंस की ज़रूरत है, आप आपकी पढ़ाई में थोड़ा सा सकारात्मक आपको मेंटर की ज़रूरत है, तब इस चैनल से जुड़े हैं। और मेरा क्या उद्देश्य है कि जो भी मैंने 10-15 साल पढ़ाई को तपस्या मानकर किया था, अब उसको फैलाने का, आ, आगे मैं बताऊंगा कि मेरा क्या उद्देश्य है। जब तुलसीदास की काव्य प्रयोजन पर बातचीत करूंगा तो वहाँ पर क्लियर हो जाएगा। मेरा यही उद्देश्य है, पैसा कमाना कभी उद्देश्य नहीं रहा है, बल्कि जो हमने ग्रहण किया अब तक शिक्षा, उसको लोगों तक पहुंचाना है। ठीक है, तो ये क्या है, प्रयोजन है। उसी तरीके से जहाँ भी लाभ देखा जाता है और उस उद्देश्य से काम किया जाता है तो वो प्रयोजन के अंतर्गत आता है। ठीक है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि काव्य रचना के उद्देश्य अर्थात उससे प्राप्त होने वाले लाभ को काव्य प्रयोजन कहा जाता है। इसके संदर्भ में संस्कृत के आचार्यों ने काव्य प्रयोजन के बारे में चर्चा किया, उस पर देख लेते हैं। सबसे पहले जो नाम आता है, आप जानते हैं कि संस्कृत काव्य परंपरा या फिर काव्यशास्त्र की शुरुआत जो होती है वो आचार्य भरत मुनि से होती है, जिनका कि लोकप्रिय ग्रंथ है नाट्यशास्त्र, आपने पढ़ा भी होगा। और एक मैंने वीडियो लेक्चर बनाया था जिसमें संस्कृत काव्यशास्त्रियों का एक सामान्य परिचय दिया है, लेकिन तथ्यात्मक रूप से काफ़ी इंपॉर्टेंट वो वीडियो है, अगर समय मिले तो ज़रूर आप देखिएगा। उनका कहना है, भरत मुनि का कहना है कि धर्म, यश, आयु साधक, हितकर, बुद्धिवर्धक और लोक उपदेश ही क्या है, काव्य प्रयोजन है। लोकोपदेश नाट्यम मेतद, जब आप एक संस्कृत का पढ़ेंगे तो इसमें उनका एक श्लोक है कि लोक को उपदेश देना ही इनका मुख्य उपदेश रहा है, और वो भी नाटक के जरिए। ठीक है, शुरुआती दिनों में संस्कृत काव्यशास्त्र में जो नाटक लिखे जाते थे उनको भी काव्य के अंतर्गत ही रखा जाता था। जैसे अभिज्ञान शाकुंतलम को काव्य, काव्येषु नाटकम रम्यम, इसीलिए उसको काव्य माना गया। ठीक है, दूसरे जो यहाँ पर विचारक हैं जिनका नाम है भामह, जो कि अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक हैं और काव्य अलंकार इनका ग्रंथ है। इसमें इन्होंने काव्य प्रयोजन को पुरुषार्थ के रूप में देखा है। एक बार DSSSB में इस तरीके का सवाल पूछा गया था कि पुरुषार्थ क्या होता है, तो धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये सब किसके अंतर्गत हैं, पुरुषार्थ के अंतर्गत हैं। और इसके अलावा कीर्ति, प्रीति और समस्त कलाओं का ज्ञान क्या है, काव्य प्रयोजन के अंतर्गत आता है। ऐसा मानना है भरत भामह का। ठीक है, भामह का ये मानना है। तो जब भी आप जाइए ध्यान में रखिए पुरुषार्थ, पुरुषार्थ यहाँ पर हो गया, और यहाँ पर कीर्ति और प्रीति। तो इस तरीके से इन्होंने छः चीज़ों को इसमें शामिल किया है। चार पुरुषार्थ हो गए और दो यश और प्रेम, इनका भी इसमें इनको जोड़ा हुआ है, ठीक है। आगे विचार करते हैं वामन काव्य प्रयोजन को लेकर। वामन का मानना है कि कीर्ति और प्रीति, देख रहे हैं ये सीधे सीधे उधार लिए हैं किसे, भामह से, एक तरीके से इन्होंने कीर्ति और प्रीति को ही काव्य प्रयोजन माना है, तो वामन का याद रखिए। आगे रुद्रट विचार कर रहे हैं। रुद्रट का मानना है कि पुरुषार्थ चतुष्टय, अनर्थ का शमन, विपत्ति निवारण, रोग मुक्ति, अभिमत वर की प्राप्ति ही क्या है, काव्य प्रयोजन है। तुलसीदास ने हनुमान बाहुक नाम से एक रचना लिखी थी, उसमें उनकी बाहु में जो पीड़ा हो रही थी उसके निवारण के लिए उन्होंने रचना लिखी। इसी तरीके से पद्माकर ने एक रचना लिखी है, जब वो बीमार थे तो उन्होंने एक रचना लिखी गंगा से जोड़कर, ठीक है। तो जब भी कोई कष्ट में रहता है तो उसके निवारण के लिए कुछ कुछ कविताएं कवियों ने लिखी हुई है। आगे जो काव्य प्रयोजन है, पुरुषार्थ चतु चतुष्टय, व्यवहार ज्ञान, परम आह्लाद, ये कुंतक का मानना है। भोजराज भी वामन की तरह ही कीर्ति और प्रीति को काव्य प्रयोजन मानते हैं, तो ध्यान में रखिए। और काव्यशास्त्र में सबसे अगर महत्वपूर्ण काव्य प्रयोजन के बारे में अध्ययन किया है या फिर बताया है और जिनसे परीक्षा में सवाल आता रहता है हमेशा, वो है आचार्य मम्मट का। आचार्य मम्मट ने कहा कि काव्यम यशसे अर्थ कृते व्यवहार वृदे विदे शिवेतर क्षतये सद्य परिनिवृत्ते कांता समितयो उपदेश युजे। इसमें इन्होंने कुल छः बातों पर विचार किया है, छह बिंदुओं पर विचार किया है। परीक्षा में कई बार पूछ लिया जाता है कि काव्य प्रयोजन पर विचार करते हुए मम्मट ने कुल कितने बिंदुओं पर बात की है। तो पहला तो उन्होंने कहा कि यश की प्राप्ति, ठीक, यश की प्राप्ति, अर्थ की प्राप्ति, व्यवहार ज्ञान की प्राप्ति, शिवेतर यानी कि रोगनाश की के लिए परमानंद की प्राप्ति, और कांता समेत स्त्री की तरह कोमल उपदेश, कांता समितयोपदेश युजे, यानी कि यश की प्राप्ति। पहला हो गया यश की प्राप्ति, अर्थ की प्राप्ति, व्यवहार ज्ञान की प्राप्ति, शिवेतर कल्याण के लिए और आनंद के लिए, ठीक है। और इसमें इन्होंने स्त्री को भी जोड़ा है। तो कई बार विकल्प में पूछ दिया जाता है कि मम्मट निम्नलिखित में से किस पर नहीं विचार किए हैं या फिर किस पर विचार किए हैं। तो आप इन छहों को अपने दिमाग में रखिए, यश को रखिए, ठीक है, अर्थ को, व्यवहार को। तो मम्मट को सर्वग्राही आलोचक भी माना जाता है और इनके काव्य प्रयोजन संबंधी जो भी परिभाषा दी गई है वो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। अगर हिंदी के विद्वानों की बात करें तो हिंदी के विद्वानों के अनुसार काव्य प्रयोजन है, जिसमें कि कबीरदास, कबीरदास का कहना है कि तुम जिन जानो गीत है यह निज ब्रह्म विचार। कहते हैं कि तुम जिस चीज़ को जानते हो कि गीत है, ये गीत नहीं है बल्कि क्या है, अपने ब्रह्म पर हम विचार कर रहे हैं, वो भी कविता के माध्यम से।
मलिक मोहम्मद जायसी लिखते हैं कि औ मन जान कवित अस मकु यह रहे जगत मह चिन्हा, धनि सोई जस कीरति जासु, फूल मरे पै मरे न बासु। आप देख रहे हैं कि ये जो फूल मरे पै मरे न बासु, अभी टीजीटी के एग्जाम में ये सवाल आया हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिए। यहीं से इसको उठा लिया गया था जायसी के काव्य प्रयोजन संबंधी परिभाषा से ही। तुलसीदास काव्य प्रयोजन पर विचार करते हुए लिखते हैं, किरति भनति भूति भल सोई, सुर सरिसम सब कर हित होई। यानी इन्होंने काव्य प्रयोजन को स्वांत सुखाय माना था या फिर सबका हित करने वाला। ठीक है, तो तुलसीदास के काव्य प्रयोजन संबंधी जो विचार हैं ये भी परीक्षा में कई बार पूछे जाते हैं, तो इसको ध्यान रखने की ज़रूरत है। और मैं बोल रहा था कि मेरा क्या उद्देश्य है, सेम टू सेम यही उद्देश्य है कि सबका हित करना और स्वांत सुखाय करना। आप जानते हैं कि टीचिंग एक ऐसा प्रोफेशन है कि अगर आप इसको मन से करते हैं तो इसमें दुनिया का सबसे बड़ा आनंद है, सबसे बड़ा सुख है। मसल पावर तो इस जॉब में नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर भी नहीं है, लेकिन जो मोरल पावर है वो इस जॉब में है और यही आखिर में बचता भी है। ठीक है, तो अच्छा लगता है पढ़ाना। आगे हम देखते हैं कुलपति मिश्र। इसीलिए मैं अभी डॉक्टर बच्चन सिंह पर जो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास पर विचार कर रहा था, रोक कर रखा है कि थोड़ा सा हम काव्य लक्षण, काव्य प्रयोजन और काव्य हेतु पर बात कर लेंगे तो कई कवियों और आचार्यों से हमारा परिचय हो जाएगा जो रीतिकाल से संबंधित हैं। रीतिकाल में कविता लेखन के साथ साथ कविता का प्रयोजन क्या है, कविता के लक्षण क्या हैं, उसके हेतु क्या हैं, इस पर भी आचार्यों ने विचार किया था, जिसको कि लक्षण ग्रंथ कहा जाता है। कई बार सवाल पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन अलंकार ग्रंथ है, कौन रस ग्रंथ है, कौन नायिका भेद से संबंधित है, इस तरीके से प्रश्न आते रहते हैं, तो ध्यान रखना है। यहाँ पर एक कवि आ गए कुलपति मिश्र, जो कि उसी काल से संबंधित हैं। इनका मानना है कि जस संपत्ति आनंद अति दुरितन डारे खोय, होत कवित ते चतुर चतुरई जगत राम बस होई। आप रीतिकाल में देखेंगे तो ज़्यादातर कवियों ने कवित्व को लेकर काफ़ी चर्चा की है। आप ठाकुर की एक पंक्ति को पढ़ेंगे, ठीक है, घनानंद की एक पंक्ति को पढ़ेंगे तो उसमें भी कवित्व के बारे में वो चर्चा कर रहे हैं। और भी बोधा भी कवित्व को लेकर उनकी एक फेमस पंक्ति परीक्षा में पूछी जाती है, तो जब अवसर आएगा तो मैं उन पंक्तियों के बारे में बताऊंगा। लेकिन रीतिकाल में कवित्व को लेकर थोड़ा सा आचार्यों ने विचार किया है। तो इसमें से कुलपति मिश्र, जिनकी रचना का नाम है रस रहस्य, आप देख रहे हैं कि टाइटल में ही रस शब्द आया हुआ है, तो इसका मतलब उन्होंने रसों पर बात किया है।
आगे देव हैं, जिनको कि रीतिकाल का कवि भी कहा जाता है और आचार्य। कई बार एग्जाम में सवाल पूछा जाता है कि देव क्या हैं, कवि हैं, कवि हैं कि आचार्य हैं, तो ये क्या हैं, ये दोनों हैं। ठीक, देव कवि भी हैं और आचार्य भी हैं। इन्होंने लिखा कि रहत घर नवर धाम धन, तरुवर सरवर कूप, जस शरीर जग में अमर, भव्य काव्य रस रूप। कहते हैं कि सारी चीज़ें नष्ट हो जाएंगी, लेकिन जो कविता है वो अमर रहेगी, इसीलिए हम कविता को लिखते हैं। इनका एक उद्देश्य ये भी है। आगे सबसे महत्वपूर्ण जो रीतिकालीन आचार्य हैं, जिनका नाम है भिखारी दास। भिखारी दास, आप हिंदी साहित्य के इतिहास की किताबों को पढ़ेंगे तो कई जगह दास लिखा रहता है कि दास जी ये कहते हैं, दास जी वो कहते हैं, लेकिन कौन है ये दास? दास तो बहुत सारे हिंदी साहित्य में हैं, सूरदास हैं, तुलसीदास हैं, केशवदास हैं, ठीक है, रहीम दास हैं। कुछ नहीं आता है तो किसी के नाम भी, भी दास जोड़ दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर दास आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बड़े प्यार से भिखारी दास के लिए ही यूज किया है। आप उनके भी इतिहास को पढ़ेंगे या फिर बच्चन सिंह के इतिहास को पढ़ेंगे तो बार-बार इस, इसका जिक्र होता रहता है। अभी जब मैं बात करूंगा तो आपको और बात क्लियर हो जाएगी। भिखारी दास का कहना है कि एक लहे तप पुंज फल ज्यों तुलसी और सूर गोसाई, एक लहे संपत्ति केशव भूषण ज्यों बरबीर बड़ाई, एकान्न को जस सो प्रयोजन है रसखान रहीम की, दास कवित न की चर्चा बुद्धि बत्तन को सुख दे सब ठाई। तो एक तरीके से इस पंक्ति को आप अपने दिमाग में रखिए कि भिखारी दास की यह पंक्ति है, एक लहे तब, एक लहे तब पुंज के फल ज्यों तुलसी। इसमें देखिए कई कवियों का उन्होंने नाम लिया है, तुलसी हो गए, केशव हो गए, यहाँ पर भूषण है, ठीक है, रसखान, रहीम को इंडिकेट करते हुए इन्होंने काव्य प्रयोजन के बारे में चर्चा किया है। आगे हम बात करते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी का मानना है कि ज्ञान का विस्तार और आनंद की अनुभूति क्या है, काव्य प्रयोजन है। ज्ञान का विस्तार, इसी तरह से उन्होंने साहित्य यानी कि काव्य लक्षण की परिभाषा देते हुए कहा था कि साहित्य ज्ञान राशि की संचित कोष का नाम है। और यहाँ पर भी इन्होंने ज्ञान को ही इम्पोर्टेंस दिया है कि ज्ञान का विस्तार और आनंद की अनुभूति ही काव्य प्रयोजन है। हरिऔध का मानना है कि आनंदानुभूति क्या है, काव्य प्रयोजन है। अगले जो विचारक हैं मैथिली शरण गुप्त, इनकी भी पंक्ति कई बार परीक्षाओं में पूछी गई है, जो कि इम्पोर्टेंट है, इसको ध्यान रखना है। केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। इनका कहना है कि अगर कोई कविता या फिर साहित्य लेखन कर रहा है और उसके केंद्र में मनोरंजन है तो ये ठीक बात नहीं है, बल्कि उसमें उचित उपदेश होना चाहिए, मतलब कोई ना कोई उसका एक निष्कर्ष होना चाहिए, उपदेशात्मक टाइप का होना चाहिए, किसी भी जीव के जीवन में बदलाव लाने या उसको प्रेरित करने की भी क्षमता उसमें होनी चाहिए। जैसे आप प्रेमचंद की कहानियों को पढ़ेंगे तो उनकी कहानियाँ कई तरह की हैं, आदर्शवादी हैं, यथार्थवादी हैं, आदर्शोन्मुख यथार्थवादी भी हैं। तो बड़े घर की बेटी जैसी कहानी है, आप पढ़े होंगे या फिर जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है तो आप पढ़ लीजिएगा। आप देखेंगे शुरू शुरू में पूरा उसमें एक तरीके से यथार्थ चित्रण करते हैं, लेकिन अंत में वो आदर्श पेश कर देते हैं कि बड़े घर की जो बेटी होती हैं वो बहुत समझदार होती हैं, टूटते हुए परिवारों को बचा लेती हैं। तो यहाँ पर क्या है, उनका एक आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार काव्य प्रयोजन क्या है? काव्य का अंतिम लक्ष्य जगत के मार्मिक पक्षों का प्रत्यक्षीकरण करके उनके साथ मनुष्य हृदय का सामंजस्य प्रतिस्थापन ही क्या है, काव्य प्रयोजन है। तो ये एकदम बता रहे हैं कि काव्य का जो अंतिम लक्ष्य है वो जो भी जगत है उसके मार्मिक पक्षों को सामने लाकर उसके साथ जो मनुष्य हृदय है उसमें उसके साथ जोड़कर रखना ही क्या है, काव्य प्रयोजन है, कविता का उद्देश्य है। जब मैं कविता कह रहा हूँ तो उसमें आप साहित्य को भी ध्यान में रखिए, दोनों एक ही चीज़ें हैं। महादेवी वर्मा लिख रही हैं कि मानव हृदय में समाज के प्रति विश्वास उत्पन्न करना ही काव्य प्रयोजन है। मानव हृदय में समाज के प्रति विश्वास उत्पन्न करना क्या है, काव्य प्रयोजन है। आगे हजारी प्रसाद द्विवेदी भी मानव कल्याण को काव्य प्रयोजन के अंतर्गत रखते हैं कि जो मानव कल्याण है वही क्या है, काव्य, ऐसी कविता जो मानव का कल्याण कर सके। नंददुलारे वाजपेयी का मानना है कि आत्मानुभूति, कि जब कोई कवि या लेखक अनुभूत करता है और लिखने की कोशिश करता है तो क्या है, काव्य प्रयोजन है। जैसे आप दलित विमर्श देखेंगे, स्त्री विमर्श देखेंगे, तो ये विमर्श आत्मकथा नामक विधा से धीरे धीरे स्थापित हुए और फिर कहानी, उपन्यास, कविता, इन क्षेत्रों में भी इनका विस्तार होने लगा। लेकिन इन दोनों विमर्शों में जो दलित लेखक है या स्त्री लेखिकाएं हैं, उन्होंने क्या अभिव्यक्त किया? सबसे पहले आत्म अनुभूति, जो उन्होंने अनुभूत किया था, उनके साथ जो भोगा हुआ यथार्थ था, उसी को तो अपने रचना में उन्होंने अभिव्यक्त किया, काव्य प्रयोजन है। तो इन दोनों परिभाषाओं को, आत्मानुभूति और आत्माभिव्यक्ति, इनको ध्यान में रखना है, माइनर अंतर है, ठीक है। आगे का अगर पाश्चात्य विचारकों पर विचार करें तो उनके अनुसार क्या है काव्य प्रयोजन?
पाश्चात्य विचारकों के अनुसार काव्य प्रयोजन की कुल तीन श्रेणियां हैं। तीन तरह की बातें उभर कर आई हैं पाश्चात्य विद्वानों के अनुसार। पहला है कि कला कला के लिए है, मतलब कला यानी जो कविता है वो कविता के लिए ही है, या फिर इसमें समाज भी जुड़ा है या नहीं। तो कला कला के लिए है। जैसे कला कला के लिए ही, अब प्रयोगवादी जो कवि रहे हैं उनका यह मानना है कि साहित्य साहित्य की तरह ही होना चाहिए, उसमें जो भी राजनीतिक चित्रण होना शुरू हो जाता है वो नहीं होना चाहिए, बस इसको कथ्य के हिसाब से और शिल्प के हिसाब से देखना चाहिए। ठीक है, तो इसीलिए उस पर कलावादी भी कहा जाता है उसको। तो कला कला के लिए ऐसे मानने वाले विद्वानों में कौन है? होमर हैं, लोनजाइनस हैं जिनका उदात्त सिद्धांत है, शीलर, स्वीनबर्ग, ऑस्कर वाइल्ड और ब्रेडले हैं। ठीक है, जिनका मानना है कि जो कला है वो कला के लिए और यही क्या है, काव्य प्रयोजन है। लेकिन एक दूसरा खेमा है, उसका मानना है कि कला जीवन के लिए है, जिसमें कि प्लेटो, रस्किन, टालस्टॉय आदि इसके समर्थक हैं। इन्हें लोक मंगलवादी भी कहा जाता है। ठीक है, लोक मंगलवादी अगर हिंदी में बात करें तो तुलसीदास के लिए प्रयुक्त होता है, लेकिन जब कला को जीवन से जोड़ दिया जाता है, जैसे कि काव्य की आलोचना ही क्या है, साहित्य है, तो यहाँ भी कहा जा रहा है कि कला जीवन के लिए होना चाहिए। एक और खेमा है जो कि दोनों में समन्वय स्थापित करता है, जिसको कि समन्वयवादी कहा जाता है, जिनमें कि जीवन और आनंद दोनों को जोड़कर मानने वाले विद्वान हैं। ऐसे विद्वानों में हैं अरस्तु, Horace, Dryden, Coleridge, Wordsworth, Matthew Arnold, I A Richards, जिन्हें कि समन्वयवादी विद्वान कहा जाता है, जिनका मानना है कि जो कला है वो कला के लिए भी हो सकती है और कला जीवन के लिए भी हो सकती है, और जिसके माध्यम से जीवन और आनंद दोनों को हम अनुभूत कर सकें। ठीक है, तो इस तरीके से हमने काव्य प्रयोजन पर तमाम संस्कृत, हिंदी और पाश्चात्य विद्वानों को देखा। उम्मीद है कि काव्य प्रयोजन संबंधी जितनी भी अवधारणाएं हैं, जितनी भी परिभाषाएं हैं, वो आप सब समझ गए होंगे। परीक्षा में अगर इससे किसी भी तरीके का सवाल आएगा तो आप निडर, निसंकोच, एकदम कॉन्फिडेंस के साथ हल करेंगे। कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए कि ये लेक्चर आप सभी को कैसा लगा। ठीक है, मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।